सो ट्रेडर्स, ये आपकी लास्ट वीडियो होने वाली है order blocks की। इसके बाद आप कोई भी वीडियो किसी भी चैनल पे जाके order blocks को नहीं देखोगे, ठीक है। मुझे नहीं पता ये टॉपिक इतना कॉम्प्लिकेटेड कैसे है, बट मैं इसको सिंप्लीफाई करने के लिए आया हूँ, ठीक है। और सबसे बड़ी बात मैं आपको बताता हूँ जो आपके साथ प्रॉब्लम हो रही है वो ये कि order blocks आप मार्क कर रहे हो बट आपकी एंट्री मिस हो जा रही है, ठीक है। या आप एंट्री ले रहे हो तो आपका स्टॉप लॉस हिट हो जा रहा है, and that is putting you on a doubt कि आप order block सही मार्क कर रहे हो या नहीं, राइट, ठीक है। तो ये सब डाउट जो है वो हम इस वीडियो में कवर कर लेंगे। प्लस इस वीडियो में आप क्या-क्या सीखने वाले हो, सबसे पहले तो what are order blocks, order blocks होते क्या है। दूसरी चीज, order blocks को आइडेंटिफाई कैसे किया जाता है एक chart पे। Third, the significance of order blocks in market, मतलब इनकी क्या इंपॉर्टेंस है market structure में, राइट। फोर्थ, क्या स्ट्रैटेजीज आप यूज कर सकते हो order blocks को लेकर एक प्रॉफिटेबल ट्रेडिंग के लिए। And fifth, real life example और chart analysis, ठीक है। अच्छा, तो सबसे पहले समझ लेते हैं कि order blocks होते क्या है, ठीक है। पेन पेपर नोटबुक जो भी लेना हो ले लेना, ठीक है। देखो, मैं जिस हिसाब से डिफाइन करता हूं मैं आपको बताऊंगा। order blocks कुछ नहीं है, ये दो होते हैं। या तो ये आपके लिए एक डिमांड एरिया का काम करते हैं, ठीक है, या ये आपके लिए सप्लाई एरिया का काम करते हैं, ठीक है। गए वो दिन जब आप वीडियोस देखते थे, एक सेकंड बस आप मुझे दीजिए, है ना, या तो ये सप्लाई एरिया का काम करते हैं। तो मैं ये कह रहा था कि गए वो दिन जब आप एक हॉरिजॉन्टल लाइन मार्क कर लेते थे, राइट, और इसको आप अपना एंट्री पॉइंट मार्क कर लेते थे, ठीक है। ये वो दिन है ही नहीं, कभी भी एंट्री एक लाइन के बेसिस पे तो नहीं हो सकती, ठीक है। तो एरिया के बेसिस पे अब हम एंट्री कर देंगे, ठीक है। और वो एरिया क्या है, डिमांड और सप्लाई का। अच्छा, तो ये इसको जानना क्यों जरूरी है, क्या order blocks है कहाँ, कहाँ से दिख रहे हैं, ठीक है। तो order blocks जो है वो हमारे डिमांड या सप्लाई एरिया होते हैं, ठीक है, जिन्हें आप कहीं कहीं पर पीओआई, यानी अगर ब्रैकेट में लिखूं तो पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट भी बोलते हैं, ठीक है, या फिर कहीं कहीं पे आप इसको एओआई यानी एरिया ऑफ इंटरेस्ट भी देखेंगे, ठीक है। बट ये है क्या भाई, मुझे एक बात बताओ आप, सिंपल सा लॉजिक है यार, आप लोग पता नहीं क्यों कंफ्यूज करते हो अपने आप को। मार्केट चलता जा रहा है, मैंने आपको स्टार्टिंग की वीडियो में बोला था कि मार्केट चल रहा है, ठीक है, अप डाउन करके चलता जा रहा है।
ऐसे कभी ऐसे कभी ऐसे मूव कर गए, ऐसे कभी ऐसे कभी ऐसे कभी ऐसे, का ऊपर जाएगा नीचे जाएगा, ठीक है। भाई आप तो ट्रेडर हो, आप तो बेचने और खरीदने आए हो, लेकिन क्वेश्चन तो यही आ रहा है कि कहाँ बेचना है और कहाँ खरीदना है। सही बात है, ठीक है। ऐसे कहीं रैंडमली तो बेच नहीं सकते, वरना तो स्टॉप लॉस में स्टॉप लॉस हिट होंगे, ठीक है, लॉस पे लॉस होगा, क्योंकि अगर आपने एक जगह पे खरीदा तो वहां से मार्केट नीचे आ गया, कहीं ऊपर खरीदा, ठीक है, और आ, क्या बोलते हैं, तो नीचे आ गया, नीचे खरीदा तो ऊपर से, तो आप क्या करना क्या चाह रहे हो भाई, ठीक है। तो भाई इसीलिए हमने पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट मतलब आपका इंटरेस्ट कहाँ पर आएगा खरीदने या बेचने पे। तो आपने बोला मेरा इंटरेस्ट जो है वो order blocks पे है, ठीक है। बहुत से इंटरेस्ट होते हैं, सिर्फ order blocks नहीं होते। कल हमने जो एफवीजी पढ़ी थी वो भी एक इंटरेस्ट होता है, ठीक है। आज हम order blocks की बात कर रहे हैं, ये भी एक इंटरेस्ट है। मतलब बेसिकली इंटरेस्ट का मतलब कि भाई आपने कह दिया कि मैं इस जगहों पे बेचने या खरीदने के बारे में सोचूंगा ना, इसके बीच में कहीं सोचूंगा, मार्केट को जितना घूमना है घूमने दो, जब मार्केट मेरे ऑर्डर ब्लॉक पे आएगा या मेरे फेयर वैल्यू गैप पे आएगा तो ही मैं खरीदने का सोचूंगा, ठीक है। तो ये आपने अपने लिए रूल्स डिफाइन करे, ठीक है, और रूल्स के बिना इस मार्केट में या इस प्रोफेशन में सॉरी नहीं चल पाओगे। तो रूल्स तो होना ज़रूरी है। तो आपने रूल बना लिया कि जब जब ऑर्डर ब्लॉक पे आएगा तभी मैं ट्रेड लूंगा, अगर और कहीं से भी रिटर्न होता है, ऊपर जाते हुए मुझे कैंडल दिखेगी, नीचे आते हुए दिखेगी, I am not interested in buying और सेलिंग, मैं सिर्फ order blocks पे इंटरेस्टेड हूँ, ठीक है। तो order blocks फिर आपने क्या बोला, तो आपने सबसे पहले तो पढ़ा इसके बारे में इस वीडियो को देख के कि order blocks होते क्या है। देखो order blocks कुछ नहीं है, अगर मार्केट ऊपर की तरफ जा रहा है तो जो लास्ट सेलिंग प्रेशर होता है उसको हम लोग ऑर्डर ब्लॉक बोलते हैं, ठीक है। जैसे अगर मार्केट आप देखेंगे इस लैग ऑफ मूव में मार्केट नीचे आ रहा था, फिर मार्केट यहाँ से लास्ट ये सेलिंग प्रेशर था, फिर यहाँ से उठना चालू हो गया, राइट। तो मेरे लिए मार्केट में एरिया ऑफ इंटरेस्ट, जिसको हम लोग ऑर्डर ब्लॉक बोलते हैं, कहाँ पर है, ये जो लास्ट प्रेशर कैंडल है इसको बोलते हैं, ठीक है। इन्हीं को order blocks बोला जाता है। कब बोला जाता है, फिर से मैं बता रहा हूं, जब मार्केट जो है ऐसा कुछ बना रहा हो, एक सेकेंड, यहां पर ये जैसे मार्केट ने ये करा, ये करा, फिर ये करा, ठीक है। अब मार्केट ने अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये स्विंग तोड़ दिया है, राइट। आप स्विंग तोड़ दिया तो वो जो सेलिंग प्रेशर है वो आपकी नज़रों में क्या कन्वर्ट हो गया है, बाइंग प्रेशर में। वो सेलिंग प्रेशर अब आपकी नज़रों में कन्वर्ट हो रहा है धीरे धीरे बाइंग में। मतलब जब आप सेलिंग का देख रहे थे, अब आप बाइंग के बारे में सोच रहे हो, राइट। तो इसीलिए वो जो सेल सेलिंग जो है वो अब बाइंग में कन्वर्ट हो गई है, चाहे शॉर्ट टर्म के लिए हो, चाहे एक लैग ऑफ मूव के लिए हो। एक लैग ऑफ मूव मतलब सिर्फ इतना मूव जो अभी हमने मार्क किया है, सिर्फ इस मूव के लिए ही हो चाहे, ठीक है। किस मूव के लिए, इस मूव के लिए। बट इस मूव के लिए ठीक है, जिसका आपका टारगेट आप प्लान कर रहे हो कि मैं अगर ऑर्डर ब्लॉक पे आएगा तो यहाँ से यहाँ तक का लिए इंटरेस्टेड हूँ, ठीक है, ये आप सोच रहे हो, क्लियर। तो उसके लिए आपको एक एरिया चाहिए था जिसका आपने नाम दिया ऑर्डर ब्लॉक। तो वो लास्ट आप वो कहाँ स्पॉट करोगे, वो जो लास्ट सेलिंग एरिया होगा उस सेलिंग एरिया की जो लास्ट कैंडल होगी उस पर स्पॉट करोगे एक ऑर्डर ब्लॉक को, ठीक है। तो order blocks मैंने आपको समझा दिया क्या होते हैं। order blocks जो है वो आपके आ, ल, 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 ये ये मैंने समझा दिया, ठीक है। अरे इसमें तो आ ही नहीं रहा, सॉरी, ठीक है। तो order blocks क्या होते हैं हमने पढ़ लिया। order blocks जो होते हैं वो लास्ट सेलिंग एरिया होता है before market turns around, market bearish to bullish हो रहा है, वो जो लास्ट सेलिंग एरिया है। अच्छा ठीक है, तो फिर से आपको क्या है, अब मार्केट ने फिर एक स्विंग स्विंग बनाना जरूरी है, उसके बिना मत मार्क करिए वैलिडिटी और अच्छे उसके लिए। फिर से आपको ऑर्डर ब्लॉक, ये जो लास्ट सेलिंग प्रेशर था ये ये आपका ऑर्डर ब्लॉक है, ठीक है। अब अगर आपको दिख रहा है, आप एंटिसिपेट कर पा रहे हो कि मार्केट जो है वो अब बेयरिश टू बुलिश कन्वर्ट हो रहा है, तो it's nothing wrong to say कि आप यहाँ पे बाइंग के लिए देख सकते हो। उसकी स्ट्रैटेजीज अभी हम सीखेंगे कैसे बाइंग के लिए देखना है। फिलहाल के लिए आप सोच सकते हो, ठीक है, कि मार्केट यहाँ से आएगा और एटलीस्ट यहाँ तक की मुझे ट्रेड दे सकता है। मार्केट देगा कि नहीं देगा ये मार्केट पे आपका ये एंटिसिपेशन होना चाहिए अपनी अकॉर्डिंग टू स्ट्रैटेजी जो आप बिल्ड करोगे, ठीक है। और इन्हीं को हम order blocks बोलते हैं, द लास्ट सेलिंग मूव, ठीक है। अभी हम एग्जाम्पल भी समझेंगे, फिलहाल के लिए first what are order blocks complete हो गया है। अब order blocks को आइडेंटिफाई करते हैं, ये भी हमने सीख लिया, ठीक है। ये लास्ट सेलिंग, अच्छा इसमें थोड़ा चेंजेस भी आ सकते हैं, वो भी समझ लेते हैं। अच्छा कभी कभी क्या होगा जो थोड़ा कंफ्यूजन क्रिएट करता है, दैट मार्केट में, इसी में नेक्स्ट कैंडल कुछ बनाता हूं मैं, ठीक है। ये मार्केट आई, क्लियर है। अब मार्केट यहां से जा रहा है ऊपर, राइट, लास्ट ये सेलिंग था, अभी हमने बात करी, ये यहां से ऊपर निकल गया मार्केट, ठीक है ना। अब मुझे लेकिन कभी-कभी लोगों को डाउट ये होता है कि हमने बात करी कि लास्ट सेलिंग प्रेशर ये है, बट कभी-कभी एक्चुअली आपको क्या होगा, आपको ये दिखेगा, क्या दिखेगा, ये ये विक दिख जाएगी, ठीक है। ना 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 ना, थोड़ा मोटा कर दे ताकि ये आपको ऐसे कैंडल में विक। अब लोगों को कंफ्यूजन होता है कि भाई ऑर्डर ब्लॉक हमारा ये है कि ये है, ये रेड कैंडल है या ग्रीन। देखो लास्ट सेलिंग प्रेशर की मैंने बात करी है, तो मेरे अकॉर्डिंग जो लास्ट सेलिंग प्रेशर है वो इस ग्रीन कैंडल में है। मैटर नहीं करता, इसलिए मैं आपको यही बताना चाह रहा हूँ कि मैटर नहीं करेगा कि कैंडल कौन से कलर की है, लास्ट सेलिंग प्रेशर जिस कैंडल पे दिखेगा, अगर रेड पे दिखेगा तो रेड ऑर्डर ब्लॉक है, अगर ग्रीन पे दिखेगा तो आप इस ग्रीन कैंडल को as an order block treat करेंगे। बात क्लियर हो गई, ठीक है।
तो order blocks क्या होते हैं, ये वो डिमांड या सप्लाई एरिया होते हैं जहां से मार्केट में आप अपना एक इंटरेस्ट बना सकते हैं बेचने या खरीदने के लिए, ठीक है। ये, अ, से, ये हमारा हो जाता है बाइंग के लिए ऑर्डर ब्लॉक। सेम वे ऊपर अगर आपको ऐसी ही इन्वर्स चीज़ें दिखेंगी जो भी हम चार्ट्स में देख लेंगे तो वो हो जाएगा सेलिंग के order blocks, ठीक है। और लास्ट सेलिंग दिखना चाहिए, ठीक है, मैटर नहीं करता कौन सी कैंडल हो। ये देखो लास्ट सेलिंग क्यों है, क्योंकि ये पूरा यहाँ तक गया है, ये लास्ट सेलिंग पूरी यहाँ तक आई है, फिर ये ऊपर टर्न अराउंड गया है, तो लास्ट सेलिंग प्रेशर यहाँ तक आया था, ठीक है। अगेन कुछ लोग इसी को मार्क करते हैं, मैं आपको मेरे एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ, ठीक है, कि आप इसको मार्क कर सकते हैं जो लास्ट सेलिंग प्रेशर दिखेगा, इन्हीं को हम लोग order blocks बोलते हैं। अच्छा, सिग्निफिकेंस क्या है ऑर्डर ब्लॉक का एक market structure में? देखो जितना आप अभी पढ़ रहे हो, जैसे कि fair value gaps, order blocks, अभी आगे जाके आप ऑर्डर फ्लो भी पढ़ोगे, आगे जाके आप ओटी लेवल्स भी पढ़ोगे, ठीक है भाई, ये सब कुछ नहीं है, ये सब आपने अपने आप को वो करने के लिए, कंफर्ट में लाने के लिए, मार्केट में कंफर्टेबली ट्रेड करने के लिए कुछ एरिया बनाए हुए हैं। जैसे लोग फिब एरिया बनाते हैं फाइव परसेंट का, sixty one, zero point six one का, ठीक है, ओटी लेवल्स बनाते हैं जीरो पॉइंट सेवन वन, ऐसी टाइप के लेवल्स बनाते हैं। कुछ लोग order blocks बनाते हैं, कुछ लोग, तो ये क्या है, ये आपने अपने लिए डिसाइड किया, ठीक है। तो इसका मैं सच्चाई भी आपको बता दूं और अभी मैं आपको चार्ट्स में भी दिखाऊंगा। देखिए ज़रूरी नहीं है हर ऑर्डर ब्लॉक वर्क करे, पहली चीज़। दूसरी चीज़, हर ऑर्डर ब्लॉक में आपको फेयर वैल्यू गैप नहीं दिखेगा। एक अच्छा ऑर्डर ब्लॉक जो है उसमें फेयर वैल्यू गैप होता ही होता है। जैसे अभी मैं अगर आपको बात करूं इस ऑर्डर ब्लॉक की, सपोज यहाँ पे एक कैंडल, जैसे कल हमने सीख लिया है फेयर वैल्यू गैप, राइट, तो सपोज इस ऑर्डर ब्लॉक के नीचे ये फेयर वैल्यू गैप बना हुआ है, देख रहे हैं आप, ये गैप, गैप क्या होता है, जो फर्स्ट और थर्ड कैंडल के बीच का होता है, राइट, ठीक है, फर्स्ट और थर्ड कैंडल के बीच में जो गैप होता है, कल हमने सीख लिया, अगर आपने नहीं सीखा तो वीडियोस के बाद देख लीजिएगा। तो फेयर वैल्यू गैप्स होता है और ये क्या रिप्रेजेंट करता है, इनएफिशिएंसी, कि मार्केट में सारे लेवल्स प्रॉपरली फुलफिल नहीं हुए हैं और मार्केट में एक इनएफिशिएंसी है। तो मार्केट में एफिशिएंसी भरने के लिए मार्केट क्या है, इनकी तरफ अट्रैक्ट होता है, राइट। अब क्योंकि मार्केट इनकी तरफ अट्रैक्ट होता है तो ये वाले order blocks ज़्यादा हाई प्रोबेबिलिटी के बन जाते हैं और कुछ नहीं। लोग कहते हैं, जितना मैंने लोगों को वीडियोस कहते हुए देखा है कि यही ऑर्डर ब्लॉक होता है जिसमें एफवीजी होता है, ज़रूरी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। Order blocks एक अलग कॉन्सेप्ट है, हाँ, ये वाले order blocks हाई प्रोबेबिलिटी के होते हैं, because of what, because of this inefficiency. ये इसको ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाती है, आपको ये एक एक्स्ट्रा कॉन्फ्लुएंस देती है कि हाँ मार्केट में एफवीजी भी है, मार्केट में एक ऑर्डर ब्लॉक भी बना है, ये वाला ऑर्डर ब्लॉक वर्क कर सकता है, ये हाई प्रोबेबिलिटी का है, ठीक है। जितना मैंने अपने एक्सपीरियंस से देखा है, मुझे हर बार जो है वो जिस जिस ऑर्डर ब्लॉक में एफवीजी होता है वहाँ से मुझे मार्केट टर्न अराउंड होते हुए नहीं दिखा है, ठीक है। कभी कभी जिन जिसमें एफवीजी नहीं होता उनसे भी टर्न अराउंड होते हुए दिखा है, और अभी मैं आपको दिखाऊंगा अभी। तो क्या वो ऑर्डर ब्लॉक नहीं है, प्रॉपर नहीं है, और क्या उनसे मार्केट टर्न अराउंड हुआ? बिल्कुल हुआ। फिर वही बात है कि ये रूल्स आपके हैं कि आपको किस ऑर्डर ब्लॉक पे लेना है। प्लस ये वाले order blocks जिसमें एफवीजी है, ये आपको ट्रेड को हाई प्रोबेबिलिटी बना सकते हैं। और हाई प्रोबेबिलिटी की वजह से क्या होता है, जैसे आप नॉर्मली रिस्क जो है वो एक अच्छी क्वांटिटी में ले सकते हैं एज कंपेरिजन टू अगर आपको समझ नहीं आ रहा है, ठीक है। जैसे वो कहते हैं ना कि आप आ, सेल करो, मतलब सॉरी, आप अगर लो प्रोबेबिलिटी ट्रेड में जा रहे हो तो क्वांटिटी बहुत कम रखो, और अगर एक अच्छी ट्रेड में जा रहे हो तो क्वांटिटी थोड़ी बढ़ा सकते हो, बस वही बात मैं कह रहा हूँ, ठीक है। तो ये थोड़ी हाई प्रोबेबिलिटी order blocks बन जाते हैं, दैट्स इट. ये होता है ऑर्डर ब्लॉक का। अच्छा, इसमें स्ट्रैटेजी कौन सी यूज करनी है? देखो भाई, बहुत सिंपल स्ट्रैटेजी दे रहा हूँ, ठीक है। और यही रिक्वेस्ट करूंगा कि इसकी रिस्पेक्ट करेंगे आप स्ट्रैटेजी की, ठीक है। अपने ट्रेडिंग को सिंप्लीफाई करना है आपको, कुछ नहीं करना। सबसे पहला काम, तुरंत तुरंत अभी के अभी हायर टाइम फ्रेम पे स्विच कर जाओ, लोअर में मत करो, higher time frame. Higher time frame में आ जाएगा आपका फोर आवर और वन आवर, इतने पे रखते हैं, ठीक है। देखो प्रैक्टिस तो फिर आप जिस पे भी करना चाहे कर सकते हो, बट अभी अगर आप beginner हो, यही दो टाइम फ्रेम उठाओ, ठीक है। क्यों अपने आप को ज़बरदस्ती कंफ्यूज करो, एक बार सीख जाओ फिर तो आपको जो करना है करो। और लोअर टाइम फ्रेम पकड़ो, पाँच पंद्रह मिनट, ठीक है, और कभी कभी एक मिनट पे एंट्री, ठीक है। बट <clears throat> करना कैसे है यार, देखो सिंपल है, आप सिर्फ ऑर्डर <clears throat> जो सॉरी मार्केट के स्ट्रक्चर को ट्रेड करते जाओ। आपको मार्केट ऐसे दिख रहा है, आप ऐसे ट्रेड करते जाओ, ठीक है। आपको मार्केट ऐसे दिख रहा है, आप ऐसे ट्रेड करते जाओ, ठीक है। अभी मैं आपको दिखाता भी हूं भाई, टेंशन ना लीजिए आप, ठीक है। अरे एक सेकेंड, यहाँ से थोड़ा इसको यहाँ स्विच कर देता हूँ, ठीक है। तो अब कैसे इसमें हम लोग अपना लास्ट जो चीज़ है वो है रियल लाइफ एग्जाम्पल, उसमें समझने वाले हैं, ठीक है। रियल लाइफ एग्जाम्पल में यह है कि मैं एक बार बीटीसी का chart खोल लेता हूँ, कल मैं आपको एक दिखाता हूँ, ठीक है। क्रिप्टो करेंसी में बीटीसी फोर आर मैपिंग करी हुई है, फोर आर पे ही सीख लेते हैं थोड़ा थोड़ा। देखो अभी मैं आपको डेली में भी दिखाऊंगा, ये जो ये है ना मार्क, ये डेली का है, चलो डेली में ही दिखा देता हूँ यार, एक थोड़ा सा आपको आइडिया। देखो ये क्या है, मुझे सिर्फ इतना बता दो ये क्या, अभी जो मैंने आपको बताया ये आपका क्या है भाई, order block है। इसके ऊपर देखो कितना गैप है, ये एक स्विंग पॉइंट बनाया हुआ है, देखिए एक दो तीन बना है स्विंग पॉइंट। मार्केट इस पे आया, टैप करके यहां तक की ट्रेड दी कि नहीं दी, दी है, पहली चीज। अब आप एक चीज और देख लो, ठीक है, मैं आपको दिखा दे रहा हूं, मार्केट ने फिर एक स्विंग पॉइंट बनाया हुआ है और ये जो मैंने मार्क किया हुआ है ये एक डेली का ओबी है, order block. इसमें छोटे टाइम फ्रेम पे छोटी मोटी ट्रेड मिल सकती है, ठीक है, अगर आप चाहो। लोग लेते हैं यही मार्क करके, यही सिंपल स्ट्रैटेजी है। पहले मैं आपको इसका दिखाता हूँ जो मेरी ट्रेड का प्रॉपर मुझे सेटअप मिला नहीं, अगर मिलता, देखो यही बात है, कभी आपको एंट्री मिलेगी कभी नहीं मिलेगी। इस इस कैंडल को देखना आप, इसको मैंने जैसे डेली पे आया, मैंने वन आवर टू स्विच किया, इसको one hour to fifteen minutes या थर्टी मिनट्स ऐसे स्विच कर सकते हो, मैंने करा। अच्छा अब एक चीज़ समझो, देखो इसमें भी आगे स्ट्रैटेजीज है, अभी आपने सीखा नहीं है, बट फिलहाल के लिए जो सीखा है मैं उसके अकॉर्डिंग आपको बता रहा हूँ। ये मार्केट में क्या बन रहा है, इसे हम लोग बोलते हैं लिक्विडिटी पूल, इसको मैंने उसमें भी बताया था एक्यूमुलेशन। ये मार्केट लिक्विडिटी को मार्केट ने करा एक्यूमुलेट, ठीक है, थोड़ा हाई, ठीक है, ये मार्केट ने करा इस लिक्विडिटी को एक्यूमुलेट। यहाँ पे मार्केट ने ली सारी लिक्विडिटी, देखो मैंने ऑलरेडी मार्क भी करा हुआ है, ये देखो ये पॉइंट्स, ये अभी इसको मैं थोड़े छोटे टाइम फ्रेम पे स्विच करता हूँ, आ जाओ, ठीक है। ये देखो ये ये मैंने लाइव स्ट्रीम पे जब आया था तब भी थोड़ा बताया था। देखो ये मार्केट ने पूरी लिक्विडिटी बना रहा था, मार्केट ने इस पॉइंट पे इस लिक्विडिटी को करा स्वीप, स्वीप करने के बाद यहाँ पे मार्केट ने करा शिफ्ट, ये आप आगे सीखोगे। अच्छा अब देखो सिंपल बात यही होती है यार कि मैं एज अ ट्रेडर ओटीई को ट्रेड करता हूँ, ठीक है, जो हमारा 0.7 के आसपास का लेवल होता है उसको। तो मैंने यहाँ से फिफ्थ ड्रॉ किया और मैंने ये एंटिसिपेट किया कि अगर मार्केट यहाँ पर आया, ठीक है, दो नहीं आया कोई बात नहीं, कि अगर मार्केट यहाँ पे आता इस लेवल के अराउंड तो मैं ऊपर की तरफ ट्रेड लेता, ठीक है। मार्केट ने क्या किया, मार्केट ने यहीं से एंट्री दे दी, ठीक है। ये हमारा पॉइंट था, समझ रहे हैं आप। 50% पे भी नहीं आया। और हमें अभी अभी हम आगे इस प्रीमियम डिस्काउंट एरिया सीखेंगे तो उसमें भी आप इजीली समझ जाओगे कि मैं क्यों ये चीज़ इसके अराउंड एंटिसिपेट कर रहा था। प्लस ऑर्डर ब्लॉक क्या है, देखो एक ऑर्डर ब्लॉक भी बना हुआ है, आ जाओ भाई ये भी दिखा दे रहा हूँ। ये देखो, ये आप ब्लैक कैंडल देख रहे हैं, ये क्या है, लास्ट सेलिंग प्रेशर है, इसीलिए ये मेरा ऑर्डर ब्लॉक था। मेरा ऑर्डर ब्लॉक भी था यहाँ पे, मेरा seven point one seventy sorry zero point seven one percent का लेवल भी था, तो मुझे यहाँ पे ट्रेड पसंद आ रही थी करना, ठीक है। ये मेरा रिस्क रिवॉर्ड मैच कर रहा था, मुझे अच्छा मिल रहा था, तो मैंने चूज़ किया। तो यही मैं आपको एक चीज़ दिखाना चाह रहा हूँ कि ज़रूरी नहीं है हर बार अपॉर्चुनिटीज़ आपको मिले ही मिले, कभी-कभी आपको अपॉर्चुनिटीज़ मिस भी हो जाती है, ठीक है। लेकिन एज अ ट्रेडर आपको अपने रूल्स को फॉलो करना है, ठीक है। यहाँ पे मार्केट ने क्या किया, मार्केट ने ये वाली लिक्विडिटी को स्वीप करा और निकल गया, ठीक है। तो <clears throat> ये लिक्विडिटी थी मार्केट में और इसको लेते ही मार्केट बूम। तो ज़रूरी नहीं है यार हर बार आपकी एंट्री हो, ठीक है। और लोग क्या है, आपको लग रहा है कि आपके order blocks टैप नहीं हो रहे या आपके order blocks जो है वो प्रॉपरली क्या बोलते हैं मार्क नहीं हो रहे। देखो order blocks तो यही होते हैं जो आपने पढ़ा है। क्या order blocks डिमांड या सप्लाई एरिया होता है जहां पे मार्केट के आने का एंटिसिपेशन करा जाता है और जब वो वहां पे आता है तो वहां से एक ट्रेड प्लान करी जाती है बाइंग या सेलिंग की तरफ, ठीक है। एक अच्छा ऑर्डर ब्लॉक वही होता है जिसके नीचे उसके सॉरी ऊपर अगर बाइंग में है ये गैप्स बने हो, क्योंकि इससे हम ये एंटिसिपेट कर सकते हैं कि मार्केट जो है वो इनएफिशिएंसी से एफिशिएंसी की तरफ आएगा। अगर नहीं आता देन नो प्रॉब्लम, हम नेक्स्ट ट्रेड की तरफ बढ़ेंगे। कहीं ना कहीं अगर हमें कोई ट्रेड मिलेगी, जैसे ये एक ट्रेड थी, देखो अब इसमें मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। ये कुछ मेरे रूल्स हैं बट मैं आपको आपके रूल्स दिखाता हूँ। इसमें देखो मार्केट ने क्या किया, मेरा एक FVG पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट था, ठीक है। मेरे लिए ऑर्डर ब्लॉक कहाँ पर बना है, यहाँ यही तो है मेरा ऑर्डर ब्लॉक, राइट। यही सेलिंग है, move pressure, the last selling candle, sorry the last buying candle, यही तो है, देख रहे हो। तो ये मेरा ऑर्डर ब्लॉक था। क्या मार्केट मेरे ऑर्डर ब्लॉक तक गया? नहीं। मार्केट कहाँ गया? मेरे दूसरे पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट जो उसके नीचे एक फेयर वैल्यू गैप था वहां तक गया, ठीक है। मार्केट ने टैप करा, टैप करने के बाद वहां से मार्केट वापस नीचे, मार्केट मेरे ओटीई पे नहीं आया, ठीक है। तो एज अ ट्रेडर जब आप एडवांस होते जाते हो तो आपको समझ में आने लगता है धीरे धीरे कि मार्केट अब कहाँ से अपना रुख जो है वो बदलने वाला है। हर बार ज़रूरी नहीं है मार्केट आपके ऑर्डर ब्लॉक तक पहुंचे और लोग आपको यही सेल करते हैं कि मार्केट हमेशा ऑर्डर ब्लॉक तक आता है, नहीं।
मार्केट आ सकता है, नहीं आ सकता, वो यहीं से पॉसिबिलिटी थी, वो या एफवीजी से चला जाता, ठीक है। अब मार्क करना तो बहुत ईजी है, ठीक है, जब ये चीज़ हो चुकी होती है तो लोगों को मार्क करके दिखाना बहुत ईजी है, बट उस पर्टिकुलर लाइव मोमेंट पे डिसाइड करना सबसे ज़्यादा टफ है। तो आपको क्या है, अपने लिए रूल्स लिखने पड़ेंगे, ठीक है, कि भाई मार्केट कहाँ पर आएगा तो मैं खरीदूं या बेचूंगा। अगर मैंने ये डिसाइड कर लिया था कि मैं इस ऑर्डर ब्लॉक पे ही बेचूंगा तो फिर मुझे इस पे एंटर नहीं करना चाहिए था एफवीजी पे, मुझे और कहीं एंटर नहीं करना चाहिए था, मैं वेट कर लेता, ये मेरी ट्रेड मिस हो जाती, बट नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो बस जब तक आप एडवांस नहीं हो, एडवांस होने के बाद आप कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ और चीज़ें मार्केट में हो रही होती है, हम आगे सीखेंगे, वो एंटिसिपेट कर लेते हो, ठीक है। तो एज अ beginner आपको अगर ऑर्डर ब्लॉक ट्रेडिंग करनी है, देखो ये भी दिखा दे रहा हूँ। अब आप मुझे बताओ ऑर्डर ब्लॉक है कि नहीं है, मैंने अभी हमने क्या सीखा है भाई, बस इतना बता दो आप। order blocks क्या होते हैं? स्विंग जब नीचे आ रहा है, यहां से ऊपर गया, नीचे आया एक, तो यहां से देखो गिरा है कि उठा है, बस इतना बता दो। तो ये आपको एंटिसिपेट करना चाहिए था भाई, ठीक है। यही तो एंटिसिपेशन है कि भाई मार्केट में स्विंग टू स्विंग खेलने जा रहा हूँ, मार्केट इस स्विंग पे आएगा मैं बेच दूंगा, ठीक है। आपने नहीं बेचा वो आप पर है। फिर मार्केट ने एक और देखो ये ऑर्डर ब्लॉक बनाया है, देखो अब इसमें लास्ट सेलिंग कौन सी कैंडल थी, अगर आप ध्यान से देखो तो लास्ट सेलिंग ये ब्लैक वाली कैंडल थी, ठीक है। बट ये बहुत बड़ा ऑर्डर ब्लॉक हो जाता है, इससे हमारा रिस्क रिवॉर्ड, तो हमने इस छोटे को मार्क कर लिया क्योंकि इसके नीचे ये एफवीजी भी था। मार्केट वहां पर आया नहीं, that is not our problem, ठीक है। हर बार आपको ट्रेड नहीं मिलेगी। ये जो एफवीजी था ये हमारा क्या काम करता है, एज अ एक और कॉन्फ्लुएंस काम करता, बट मार्केट वहां तक नहीं आया, कोई बात नहीं, ठीक है, हमारी ट्रेड मिस हो गई। बट अगर आप वो ट्रेडर है जो order block to order block खेलते हैं, ठीक है, तो देन आपके लिए सिर्फ ऑर्डर ब्लॉक मायने रखने चाहिए, इसके अलावा आपके में कोई चीज़ मायने नहीं रखती है, ठीक है। अच्छा, और एक चीज़ दिखा दे रहा हूँ, क्या ये मेरा ऑर्डर ब्लॉक नहीं है? ठीक है, आप बस मुझे इतना बता दो। ये देखो मार्केट में ये गया ऊपर, स्विंग बनाया, नीचे फिर स्विंग बनाया, क्या मेरे ऑर्डर ब्लॉक पे आया? आया, टैप, यहाँ तक की एंट्री दी कि नहीं दी, बस इतना बता दो, ठीक है। यस और नो में एक बार कमेंट जरूर लिखना कि भाई आपका डाउट धीरे धीरे समझ में आ रहा है, आया कि नहीं आया। ये देखो order block से ही गया है ना भाई ऊपर, कोई एफवीजी से एफवीजी से नहीं गया, यहाँ से कहीं नहीं, पूरा ऑर्डर ब्लॉक से गया, ठीक है। तो मैंने उस स्टार्टिंग की जो वीडियो बनाई थी उसी में बताया था ये मार्केट एवर फ्लोइंग पानी की तरह है, आपको इस मार्केट में पानी कहाँ पीना है ये डिसाइड आपको करना है, ठीक है, रैदर देन आप हर जगह पानी नहीं पी सकते, बिल्कुल नहीं पी सकते। जैसे अब यहाँ पे देख लो, ये भी तो एक ऑर्डर ब्लॉक था, सबसे लास्ट सेलिंग कैंडल, क्या मार्केट यहाँ पे आया? नहीं आया, हर बार नहीं आता भाई। मार्केट ने क्या किया, इस एफवीजी, तो जो जो एफवीजी पे ट्रेड करते होंगे उनके लिए यहाँ पे एंट्री बनी होगी, ठीक है, जिन्होंने ये डिसाइड कर लिया है कि जब भी मार्केट एफवीजी यानी फेयर वैल्यू गैप पे आएगा मैं तब ट्रेड लूंगा, और उनका जो स्टॉप लॉस है वो भी स्विंग के नीचे ही रहेगा। ऑर्डर ब्लॉक वालों का भी नीचे रहता है, ऑर्डर फ्लो वालों का भी नीचे रहता है, ठीक है। फर्क क्या है, अगर आप ऑर्डर ब्लॉक ट्रेडर है तो फर्क इस चीज़ में आएगा कि आपका रिस्क रिवॉर्ड अच्छा हो जाएगा, आप रिस्क कम लोगे बट आपकी एंट्रीज बहुत मिस होगी। अगर आप एफवीजी ट्रेडर हो तो आपको थोड़ा ज़्यादा रिस्क उठाना पड़ेगा, लेकिन आपकी एंट्रीज थोड़ी ज़्यादा टैप होंगी, बस ये फ़र्क है, ठीक है। तो अब आपको डिसाइड करना है कि आपको कितना रिस्क वाला ट्रेडर बनना है, ठीक है। हर किसी को पसंद आता है कि वो कम रिस्क वाला यानी ऑर्डर ब्लॉक वाला ट्रेडर बने, बट उन्हें फिर ये चीज़, ये रियलिटी जानना ज़रूरी है दैट अगर आप ऑर्डर ब्लॉक वाली ट्रेडिंग करते हो देन आपकी बहुत से एंट्रीज जो है वो मिस हो जाएंगी, ठीक है। तो then it's up to you, right. जो लोग लेने वाले हैं वो यहाँ पे लेंगे, ठीक है, जिन्होंने तो ऑर्डर ब्लॉक का कुछ ऐसा अलग रिश्ता नहीं है, ये भी एक ऑर्डर ब्लॉक है, मैं आपको साफ बता दूं, ठीक है। बट ये देखो द लास्ट सेलिंग प्रेशर है, ये भी एक ऑर्डर ब्लॉक था, ठीक है। बट ऐसे ऑर्डर ब्लॉक्स में आप क्यों खरीदना चाहोगे व्हेन यू नो दैट एक सेलिंग प्रेशर ऑलरेडी ऊपर से आ रहा है और यहाँ पे कोई भी ऐसा एफवीजी नहीं है जहाँ पे मार्केट टैप करके ऊपर की तरफ जा सकता है। Then you will not look for buy, ठीक है। आप बाय भी तो ऐसी जगह ढूंढोगे ना जहां मार्केट आपको ऊपर जाता हुआ दिखेगा। देखो कैसे इस मूव में आपको मार्केट ऊपर जाता हुआ दिख रहा है, राइट। तो आप यहाँ पे एंटिसिपेट करोगे कि हाँ मैं जो है वो बाइंग जो है वो कर सकता हूँ, समझ रहे हैं आप, तब तो मैं एंटिसिपेट करूं। बट अगर आपका यहाँ पे आपको दिख गया, जो और भी चीजें हैं इसमें, ऐसे नहीं बोलूंगा कि हम और भी चीजें कनेक्टेड नहीं है, और भी चीजें कनेक्टेड है, बट जब आपको दिख गया है कि मार्केट जो है वो अब बाय से सेलिंग की तरफ थोड़ा कन्वर्ट हो रहा है, देन आप बाइंग की तरफ नहीं सोचोगे, आपको अपनी साइकोलॉजी तुरंत सेलिंग की तरफ बनानी होगी। क्लियर है? So this is my video on order blocks. Order blocks क्या होते हैं आई होप आप समझ गए होंगे। ऑर्डर ऑर्डर ब्लॉक्स कहाँ पे ज़रूरी होते हैं market structure के लिए, ये आप समझ गए होंगे। ऑर्डर ब्लॉक क्या क्या था हमने डिसाइड किया था, एक बार देख ले रहे हैं, क्या मैं आपको उतना डिलीवर कर पाया हूँ।
ठीक है, हाँ एक सेकेंड, ठीक है, तो हाँ order block समझ लिया, आइडेंटिफाई order block समझ लिया, सिग्निफिकेंस अगर मैं कुछ भी मिस कर गया हूँ तो मुझे प्लीज़ बता दीजिएगा, कोई डाउट हो आप कमेंट कर सकते हैं, मैं हर चीज़ सॉल्व करने के लिए रेडी हूँ, ठीक है। हमने real life example chart analysis में समझ लिया। देखो अभी मैंने आपको कोई भी एंट्री करना नहीं सिखाया है, मैंने सिर्फ आपको ये डाउट क्लियर किया कि अगर आप कभी ऑर्डर ब्लॉक मार्क कर रहे थे और वो टैप नहीं कर रहे थे तो उसमें आपकी कोई गलती नहीं है, अगर वो कर रहे थे और स्टॉप लॉस हिट हो रहा था आपकी गलती नहीं है, ठीक है। इसकी स्ट्रैटेजी क्या है, प्रॉपर कौन सी स्ट्रैटेजी आपको फॉलो करनी है, ये मैं आगे जाके वीडियोस में शेयर कर दूंगा। फिलहाल के लिए thank you very much for watching this video. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे ज़रूर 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 और लोगों तक शेयर करिए, और लाइक तो करना ही करना है और सब्सक्राइब भी करना है।